हेलो एवरीवन, चलिए अब शुरू करते हैं हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक अपनी एग्जाम के अकॉर्डिंग, जिसका नाम है WATER RELATION। WATER RELATION एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, साथ ही साथ ये थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है, क्योंकि इसकी थोड़ी टर्मिनोलॉजी जो है वो हमें समझ में कम आती है। ज़्यादातर समय हम समझने में थोड़ी दिक्कत करते हैं, थोड़ी जल्दबाजी कर देते हैं, इसलिए भी ये चीज़ें कम समझ में आती हैं। चलो कोशिश करता हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें ईजी वे में एक्सप्लेन करने की, तो आप सुनते जाइए, समझते जाइए, लिखते जाइए, नोट्स बनाते जाइए। सबसे पहले तो थोड़ी सी वाटर की इंपॉर्टेंस की बात कर लेते हैं। जैसे वाटर क्यों जरूरी है, तो आपको पता है कि भाई वाटर तो लाइफ का बेसिस है। सेल के अंदर मैक्सिमम पार्ट वाटर है, उसी वाटर के अंदर <clears throat> सेल की सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी चलती है, यानी कि वाटर जो होता है वो लाइफ की मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए एक मीडियम प्रोवाइड कराता है। वाटर किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी का मैक्सिमम पार्ट भी होता है, आपको पता है ये चीजें। So all and all water क्यों जरूरी है इस बात के ऊपर चर्चा नहीं होनी चाहिए। वाटर लाइफ का बेसिस है, वाटर के बिना लाइफ पॉसिबल नहीं है। सो चलिए हम थोड़ा सा लिखते हैं। लिखो, water is most abundant, water is most abundant content of a living cell, of a living cell. Living cell का मोस्ट अबंडेंट कंटेंट कौन है? वाटर है। कभी-कभी वाटर कम भी हो जाता है, लिमिटिंग भी हो जाता है, तो वो वाटर जो है वो लिमिटिंग होकर के ग्रोथ को कम कर सकता है, स्लो कर सकता है। एक प्लांट जितना वाटर एब्जॉर्ब करता है अपनी रूट से, उसका 97% पार्ट, 97% पार्ट एब्जॉर्ब्ड वाटर का 97% पार्ट इवेपोरेट कर देता है ट्रांसपीरेशन के अंदर। ट्रांसपीरेशन इस 97 के बाद जो 1% वाटर बचता है वो पानी काम आता है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज में, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज। और 2% वाटर है वो फोटोसिंथेसिस में काम आता है। ये तो कुछ बेसिक बेसिक सी चीजें थी। अब हम बात करते हैं वाटर की एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी के बारे में। वाटर पोलर नेचर का सब्सटेंस है। वाटर है वो पोलर होता है। वाटर हाईली कोहेसिव है, हाईली कोहेसिव यानी वाटर वाटर के साथ में हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के लिए तैयार रहता है, क्योंकि इसके अंदर ऑक्सीजन है ना, most electronegative atom of the biological system और लिविंग सिस्टम। तो ये जल्दी से दूसरे वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की तक, ताक में रहता है। वाटर फ्री रहना चाहता है, वाटर रैंडम रहना चाहता है, वाटर हमेशा मूव करते रहना चाहता है। तो हमारा जो ये टॉपिक है वो एक्चुअली बेस्ड है वाटर की मूवमेंट के ऊपर। हम यहाँ पे डिफरेंट टाइप के पार्ट्स पढ़ेंगे और उन सभी पार्ट्स में जो काम की बात आएगी वो है कि भाई वाटर की मूवमेंट कैसे होती है, वाटर की मूवमेंट। अब मैं आपको कुछ चीजें बता रहा हूं जो आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। वाटर की कोई भी प्रॉपर्टी, वाटर की प्रॉपर्टी, वाटर के कोई भी मूवमेंट, वाटर की खुद की कोई भी पोटेंशियल, ये सारी की सारी चीजें डिपेंड करती है free H2O molecules in the system. अब ध्यान से सुनिएगा, इन द सिस्टम। अब इस टॉपिक को यदि आपको अच्छे से समझना है तो जहां जहां पर भी वाटर टर्म आए आप अपने दिमाग में वाटर को H2O पढ़ो कि H2O है, H2O के फ्री मॉलिक्यूल्स। ऐसे एक डॉट इमेजिन कर लो कि ये वाटर है और वाटर के जितने मॉलिक्यूल फ्री होंगे वाटर की पोटेंशियल उतनी ज्यादा होगी। वाटर के जितने मॉलिक्यूल्स फ्री होंगे वाटर की प्रॉपर्टीज उतनी ज्यादा होगी। किसी भी सिस्टम के अंदर वाटर की फ्री मॉलिक्यूल्स का जो नंबर होता है वो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन डिसाइड करता है। वाटर की एक प्रॉपर्टी है कि वाटर हमेशा फ्री रहना चाहता है, वो चाहता है कि वो रैंडम रहे, उसकी एंट्रोपी ज्यादा हो, ऐसा वाटर चाहता है। जब कभी भी वाटर के साथ कोई भी चीज ऐड की जाती है तो वाटर के कुछ मॉलिक्यूल उसके साथ जुड़ जाते हैं। अब मैं आपको एक सिंपल डायग्रामेटिक वे में समझाता हूं। लेट्स सपोज कि हमने NaCl डाला वाटर के अंदर एक मॉलिक्यूल NaCl डाला। हमारे पास में एक गिलास है पानी का और उस पानी के एक गिलास के अंदर हमने एक NaCl का मॉलिक्यूल डाल दिया, लेट सपोज, ठीक है। अब जो हमने एक NaCl डाला है ये वाटर के अंदर जाकर के क्या होगा, डिसोशिएट होगा, sodium plus and chloride negative में डिसोशिएट हो गया। अब काम की बात समझना, वाटर का मॉलिक्यूल जैसे ही डिसोशिएट हुआ, इस सॉरी वाटर का नहीं सोडियम क्लोराइड का, सोडियम क्लोराइड का जैसे ही मॉलिक्यूल डिसोशिएट हुआ, छह वाटर के मॉलिक्यूल सोडियम को ऐसे घेर लेते हैं ताकि सोडियम है वो वाटर के एंट्रोपी को कम ना कर पाए। वाटर के छह मॉलिक्यूल सोडियम को इस प्रकार पकड़ के बैठ जाते हैं, ऐसे मान लो, ऐसे छह मॉलिक्यूल एक सोडियम को, और जो क्लोराइड है उस क्लोराइड को चार वाटर के मॉलिक्यूल H2O, मैं इनको ऐसे लिख रहा हूं, चार वाटर के मॉलिक्यूल इस क्लोराइड को घेर के बैठ जाते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। आप सोचो, हमने एक NaCl डाला और इसने 10 वाटर के मॉलिक्यूल्स को फ्री होने से लेस कर दिया। मान लीजिए कि हमारे पास में 1000 वाटर के मॉलिक्यूल फ्री है और हमने उनके अंदर एक NaCl डाल दिया, तो आप सोचो कि उन 1000 मॉलिक्यूल्स में से 10 मॉलिक्यूल वाटर के अब फ्री नहीं है, वो इंगेज हो चुके हैं। इसको बोलते हैं NaCl की पोटेंशियल। NaCl ने क्या किया, 10 वाटर के मॉलिक्यूल को अपने साथ इंगेज कर लिया। और मैं आपको बता चुका हूं कि वाटर की जो भी प्रॉपर्टी है, वाटर के जो भी करेक्टर्स हैं, वाटर की जो मोमेंट है, वाटर की जो पोटेंशियल है, वो किस पे डिपेंड करती है, उसके फ्री मॉलिक्यूल्स पे। 10 वाटर के मॉलिक्यूल फ्री हो गए ना। आप ऐसे समझो कि कोई 100 लोग हैं और वो मिलकर के कुछ काम करना चाहते हैं, तो सबसे ज्यादा काम तभी पॉसिबल होगा कि जब वो 100 के 100 उस काम के लिए अवेलेबल है, यानी वो 100 के 100 लोग फ्री हैं। अब किसी का कोई फ्रेंड आ गया और वो एक को अपने साथ लेके बैठ गया बातें करने के लिए, एक बंदा कम हो गया। ऐसे ही किसी के कोई रिश्तेदार आ गए, दो चार लोगों को वो लेके बैठ गए, वो कम हो गए। सेम कहानी है यहां पे। किसी भी सिस्टम के अंदर यदि वाटर के मॉलिक्यूल्स फ्री कम होंगे तो वाटर की पोटेंशियल कम हो जाएगी। और यही चीज अगर आपने दिमाग में बिठा ली अच्छे से तो आप कहीं नहीं अटकोगे। तो अब हम थोड़ी सी बेसिक बेसिक चीजों की बातें करते हैं। मैं आपको दो लाइनें लिखवा देता हूं, आप वो दो लाइनें लिखें, लिखिए।
Those water molecules, those water molecules which are free in the system, which are free in the system are available for the movement, which are free in the system are available for the movement. Next point, those molecules which are free, water की बात हो रही है भाई, those water molecules which are free decides the water concentration, decide the water potential of the system. वही वाटर की पोटेंशियल डिसाइड करते हैं जो फ्री है, जो इंगेज हो चुके हैं वो मूवमेंट नहीं करते हैं। लिखिए आगे, in a solution, in a solution some water molecules are engaged with solute molecules and these water molecules are not free for the movement or any work. वो किसी के लिए फ्री नहीं है, मूवमेंट के लिए भी फ्री नहीं है और कोई काम करने के लिए भी फ्री नहीं है। तो ये बात हुई हमारी एक बार water potential के बारे में, वाटर के कॉन्सेप्ट के बारे में। अब हम आगे और चीजें समझते हैं। जैसे मैं आपको कुछ टर्म्स बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल, आपसे कोई ये पूछे कि सॉल्यूट क्या होता है, तो आपको ये बताना है एनीथिंग अदर देन सॉल्वेंट और वाटर। पानी को छोड़कर कोई भी दूसरी चीज है वो सॉल्यूट कहलाती है। और हम बात करें बायोलॉजिकल सिस्टम की, तो ध्यान रखिए मैं बायोलॉजिकल सिस्टम के अकॉर्डिंग बता रहा हूं आपको। पानी को छोड़कर कोई भी दूसरी चीज वो सॉल्यूट कहलाएगी। जैसे हमने पानी के ग्लास के अंदर चीनी मिला दी, शुगर मिक्स कर दी, sugar is solute. Salt mix कर दिया, हमने मिट्टी डाल दी, हमने पेन का कैप डाल दिया। कोई भी सॉल्यूट होता है वो सॉल्यूट वाटर के कुछ मॉलिक्यूल्स को अपने साथ बांध लेता है, या यूं कहें वाटर के मॉलिक्यूल्स उसके साथ जुड़ जाते हैं ताकि वो दूसरों को डिस्टर्ब ना करे। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, सॉल्वेंट।
सॉल्वेंट। अब सॉल्वेंट के बारे में हम दो तीन तरीके से बात कर सकते हैं। पहले सॉल्वेंट का मतलब होता है कि वह मीडियम जिसमें सॉल्यूट घुला हुआ हो, सॉल्युबलाइज्ड हो, उसे सॉल्वेंट कहते हैं। वह मीडियम जो ज्यादा है उसे सॉल्वेंट कहते हैं। वह मीडियम जो अपने अंदर दूसरे को घोल सकता है उसे सॉल्वेंट कहते हैं। बायोलॉजिकल सिस्टम में सॉल्वेंट मींस वाटर, सॉल्वेंट का मतलब होता है वाटर। तो ये हुआ हमारे पास में सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट के बारे में। अब कोई आपसे पूछे सॉल्यूशन क्या होता है, तो ये तो कोई पूछने की बात ही नहीं है। सॉल्यूशन का मतलब होता है सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट, तो ये तो हो गया सॉल्यूशन। इतनी बात क्लियर हुई अपनी। अब और आगे बात करते हैं। एक टर्म आता है ग्रेडियंट। ग्रेडियंट, अब कोई पूछे ग्रेडियंट का मतलब क्या होता है, ग्रेडियंट कैसे डिफाइन करेंगे? ग्रेडियंट एक ऐसी कंडीशन है जहां एक साइड किसी भी चीज की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और दूसरी साइड में किसी चीज की कॉन्सेंट्रेशन कम है। फॉर एग्जाम्पल, हम कोई भी चीज ले सकते हैं, ये मॉलिक्यूल्स हैं। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि ये वाटर के मॉलिक्यूल हैं या सॉल्यूट के हैं या गैस के हैं, ये किसके मॉलिक्यूल हैं। लेट सपोज ये कोई एक्स मॉलिक्यूल्स है साइड ए की तरफ, और दूसरी तरफ इसी सब्सटेंस के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं। तो हम ये कहेंगे कि साइड ए पर उन मॉलिक्यूल की कॉन्सेंट्रेशन हाई है और साइड बी पर उनकी कॉन्सेंट्रेशन कम है। इस कंडीशन को कहते हैं ग्रेडियंट। अब ये वाटर है तो वाटर ग्रेडियंट, सॉल्यूट है तो सॉल्यूट ग्रेडियंट, कोई गैस है तो gas gradient, that is known as gradient. यहां से मैं आपको एक और चीज क्लियर कर देता हूं। ग्रेडियंट होने के लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होना कंपलसरी नहीं है। जैसे यहां पे सपोज मैं लगा देता हूं सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, ये क्या है? सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन है, ये सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन है, तो ये भी ग्रेडियंट हो गया अक्रॉस द मेम्ब्रेन। अब सपोज करो कि हमारे पास परफ्यूम की कोई बोतल है और वो परफ्यूम की बोतल का ढक्कन हमने खोल दिया तो परफ्यूम की बोतल में परफ्यूम ज्यादा है और एयर में परफ्यूम कम है। यहां कोई मेम्ब्रेन नहीं है, बट एयर एंड बॉटल दोनों के बीच में ग्रेडियंट बन गया है। ये भी ग्रेडियंट है। So gradient is a condition when the concentration of a substance is higher at one side and lower at another side, उसको ग्रेडियंट बोलते हैं। क्लियर हुआ ग्रेडियंट का मतलब? अब और आगे बात करते हैं। आगे एक टर्म आता है, इसे कहते हैं हम एडजॉर्प्शन। एडजॉर्प्शन, और इसी से मिलता जुलता एक टर्म है, इसे कहते हैं एब्जॉर्प्शन। एक लेटर का डिफरेंस है इनकी स्पेल में, एंड देन इनमें खासा अंतर आ जाता है। लेट सपोज कि हम यहां पे क्या चीज समझना चाहते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास में ये कोई मीडियम है, ये कोई अपने पास बीकर है लेट सपोज, और इस बीकर के अंदर हमने पानी भर दिया, ये हमने पानी इसमें भर दिया, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, हम यहां पर दो लकड़ी के टुकड़े लेते हैं। हमने एक लकड़ी का टुकड़ा इसके अंदर डाल दिया, इसको मैंने बोल दिया वुड नंबर वन, और सपोज मैंने इसी साइज का दूसरा टुकड़ा डाल दिया, इसको मैंने बोल दिया वुड नंबर टू। दो वुड्स है, दो टुकड़े ऐसे डाल दिए, ठीक है। लकड़ी का टुकड़ा, आपने डस्टर देखा होगा ब्लैक बोर्ड से जो साफ करते हैं, वो डस्टर का टुकड़ा हमने ले लिया। अब हम क्या करते हैं, ये जो वुड नंबर वन है इसको आफ्टर फाइव मिनट्स निकालते हैं। पांच मिनट के बाद इसको निकाला, निकाल कर इसको आरी से हमने बीच में से कट कर लिया। जब हमने इस वुडन ब्लॉक को कट किया तो हमें एक चीज देखने को मिलेगी कि जहां हमने वुडन ब्लॉक को कट किया है उस वुडन ब्लॉक के सरफेस के ऊपर वाटर के मॉलिक्यूल्स आ चुके हैं, बट ये वुडन ब्लॉक अभी भी सेंटर पार्ट से ड्राई है। लकड़ी का टुकड़ा अंदर से सूखा हुआ है, सरफेस के ऊपर पानी वाटर के मॉलिक्यूल्स आ चुके हैं। एक तो ये कंडीशन है। अब दूसरी कंडीशन, ये जो वुड नंबर टू है, हम इस वुड नंबर टू को 15 डेज तक इसी के अंदर रखते हैं, 15 डेज।
आफ्टर 15 डेज हम इसको कट करेंगे, बाहर निकालेंगे, कट करेंगे, और तब हम क्या देखते हैं कि वाटर के मॉलिक्यूल्स इस वुडन ब्लॉक के सेंटर तक जा चुके हैं और ये पूरा का पूरा है वो वेट हो चुका, गीला हो चुका है ऐसे। अब ध्यान से समझिए, यहां दोनों ही कंडीशन के अंदर वाटर की मूवमेंट हुई है, वाटर की मूवमेंट है वो दोनों कंडीशन के अंदर हुई है, परंतु दोनों कंडीशन के अंदर अंतर है। यहां पर जो वाटर मूवमेंट है वो है only up to surface, only up to surface, और यहां पर जो वाटर की मूवमेंट है वो है up to centre, centre, correct. इनमें से जो वाटर की मूवमेंट अप टू सरफेस है इसको हम कहते हैं एडजॉर्प्शन और इसको हम कहते हैं एब्जॉर्प्शन। ये हो गया हमारे पास में एडजॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन का बेसिक डिफरेंस। होपफुली आपको समझ में आया होगा। Adsorption means up to surface, absorption means up to center. The movement of liquid basically in the biological system it is the water. Water की मूवमेंट है। चलो मैं दो टर्म्स और एक्सप्लेन करता हूं आपको। एक टर्म है एक्सोथर्मिक, एक टर्म है एंडोथर्मिक। एक्सोथर्मिक, एंडोथर्मिक। एक्सोथर्मिक कोई ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज्ड, और कोई ऐसी प्रोसेस जिसमें एनर्जी इनपुट होता है, एनर्जी अपटेकन, एनर्जी इनपुट। ये तो बहुत ज्यादा मैं नहीं एक्सप्लेन करूंगा, बेसिक सी चीज है, आप सब लोगों को आती है। नाउ एक और टर्म समझते हैं अपन। एक होता है फिजिकल, एक होता है फिजियोलॉजिकल। अब ये चीज मैंने आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले में बताई थी, जब मैं बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन बता रहा था, at that time I said कि फिजिकल और फिजियोलॉजिकल क्या डिफरेंस होता है। फिजिकल का मतलब होता है आउटसाइड द बॉडी, outside the body, इसको कहते हैं फिजिकल, एंड इसे कहते हैं इनसाइड द बॉडी। कोई रिएक्शन इनसाइड द बॉडी चलती है उसे फिजियोलॉजिकल कहते हैं, कोई रिएक्शन आउटसाइड द बॉडी होती है उसे फिजिकल कहते हैं। क्लियर? देन एक और चीज समझते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपसे ये कहूँ कि एक प्लांट है और इस प्लांट जहाँ पर ये ग्रो कर रहा है वहाँ ये डेजर्ट में है। डेजर्ट, डेजर्ट के अंदर आपको पता ही है कि पानी तो होता नहीं है, मतलब कम होता है। इसलिए ये जो प्लांट है हम कहेंगे कि इस प्लांट के लिए फिजिकल ड्राई कंडीशन है। फिजिकल ड्राई कंडीशन क्यों? क्योंकि ये डेजर्ट में है, बाहर बॉडी के बाहर ही पानी नहीं है तो बेचारे के अंदर पानी कैसे जाएगा। This is the physical dry condition. अब जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, एक प्लांट है और वो प्लांट ऐसी जगह पर उगा हुआ है जहाँ पर सॉइल भी जमी हुई है, आइस इन सॉइल, सॉइल के अंदर आइस, फर्माफ्रॉस्ट सॉइल है, आइस, पानी तो है ना, बट ये पानी बॉडी के अंदर नहीं जा पा रहा, बाहर तो वाटर है in the form of ice. इसे हम कहेंगे फिजियोलॉजिकल ड्राई कंडीशन। तो फिजिकल ड्राई कंडीशन का मतलब क्या होता है और फिजियोलॉजिकल ड्राई कंडीशन का मतलब क्या होता है, ये हुई हमारे पास में छोटी सी जानकारी। आप ये बात को बिल्कुल दिमाग में बैठा लें कि जब कभी भी वाटर के साथ कोई भी चीज ऐड की जाती है तो वाटर के कुछ मॉलिक्यूल फ्री नहीं रहते हैं, और जो मॉलिक्यूल फ्री नहीं रहते हैं उनकी वजह से वाटर की पोटेंशियल में कमी आ जाती है। दैट्स इट। चलो आगे बात कर लेते हैं अपनी। अब हम बात करते हैं एक प्रोसेस की। इस प्रोसेस का नाम है imbibition. Imbibition, imbibition समझने से पहले मैं आपको एक और चीज समझाता हूँ। दो टर्म्स हैं, एक होता है इम्बाइब और एक होता है इम्बाइबेंट। दोनों में अपन डिफरेंस कर लेते हैं, क्या मतलब है दोनों का। इम्बाइब, इम्बाइब का मतलब होता है any liquid कोई भी लिक्विड उसे इम्बाइब कह सकते हैं यदि वो इस प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर रहा है या हम उसे imbibition प्रोसेस में पार्टिसिपेट करवा रहे हैं तो हम उसे कहेंगे इम्बाइब, इम्बाइबेंट। इम्बाइबेंट का मतलब anything which provides its surface to imbibe, जो अपनी सरफेस प्रोवाइड करा दे लिक्विड को उसे कहते हैं इम्बाइबेंट। जैसे लकड़ी का टुकड़ा अपनी सरफेस प्रोवाइड करा रहा है तो वो लकड़ी के टुकड़े को बोलेंगे इम्बाइबेंट। चलिए अब मैं समझाता हूँ imbibition क्या होता है। मान लीजिए कि ये है लकड़ी का टुकड़ा, वुडन ब्लॉक। जब हम इस वुडन ब्लॉक को पानी में डालते हैं तो वाटर के मॉलिक्यूल्स इसकी सरफेस के ऊपर एडजॉर्ब होते हैं। एडजॉर्ब, एडजॉर्ब। वाटर के मॉलिक्यूल इसकी सरफेस के ऊपर एडजॉर्ब होंगे। बस इस एडजॉर्प्शन फिनोमिनन का ही नाम होता है imbibition. इसे कहते हैं imbibition. This adsorption phenomenon is known as imbibition. Clear हुआ imbibition? अब इस imbibition प्रोसेस की कुछ खास खास बातें मैं बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, imbibition एक टाइप का एडजॉर्प्शन है, एडजॉर्प्शन। दूसरी खास बात, imbibition की वजह से एनर्जी निकलती है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। Imbibition फिजिकल प्रोसेस होता है, फिजिकल बाहर चलने वाला प्रोसेस है। Imbibition से वॉल्यूम इंक्रीज होती है, वॉल्यूम इंक्रीज। तो ये कुछ करेक्टर्स हैं imbibition के। आप समझे ना imbibition का मतलब कि सरफेस के ऊपर वाटर के मॉलिक्यूल्स एडजॉर्ब होते हैं, उसे imbibition कहते हैं। हालाँकि वाटर ही लेना जरूरी नहीं है, हम और भी बात करेंगे। तो आप इसकी डेफिनेशन लिखो, Imbibition is an, imbibition is an adsorptive physical exothermic process in which imbibe is adsorbed at the surface of imbibant, at the surface of imbibant. तो ये हो गई हमारे पास में imbibition की एक छोटी सी सिंपल सी डेफिनेशन। अब हम imbibition के लिए कुछ और चीजें बात करते हैं कि जैसे क्या कंडीशन लगती है, कब होगा imbibition, conditions, conditions for imbibition. देखो सबसे पहली कंडीशन जो है वो ये है कि मान लो ये वुडन ब्लॉक है और ये वुडन ब्लॉक ऑलरेडी अंदर से पानी से भरा हुआ है, इसमें ऑलरेडी अंदर वाटर है। ये वुडन ब्लॉक है और वुड के अंदर ऑलरेडी वाटर है। आपके पास एक लकड़ी का टुकड़ा था और आपने वो लकड़ी का टुकड़ा पानी में डाला, उसको दो महीने तक पानी में पड़ा रहने दिया, दो महीने बाद आपने उसे निकाला और दूसरे पानी में डाल दिया, क्या वाटर के मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे? नहीं, because already water is high inside the imbibant, तब तो नहीं होगा ना imbibition. तो imbibition होने के लिए क्या चाहिए? Water should be less, water should be less in imbibant. Imbibant में पानी कम होना चाहिए। That means a water concentration gradient must be there between liquid and imbibant. पहली कंडीशन लिखो, water potential must be there, that is less water in imbibant, that is less water in imbibant. चलो एक चीज हो गया कंप्लीट। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, सुनिएगा। लेट सपोज कि आपके पास में इरेजर है, रबर, जिससे हम पेंसिल का लिखा हुआ मिटाते हैं, दैट इरेजर। आपने क्या किया, इस इरेजर को पानी में डाल दिया, आपने वाटर के अंदर डाल दिया। इरेजर एंड वाटर के बीच में कोई एफिनिटी नहीं है। आपने इरेजर को पानी में डाला जरूर, लेकिन वाटर के मॉलिक्यूल्स इरेजर के सरफेस के अंदर मूवमेंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनके बीच में एफिनिटी नहीं है। यदि आप पानी के अंदर लकड़ी का टुकड़ा डालते तो आसानी से वाटर मॉलिक्यूल मूव करते।
इसी रबर को आप यदि बेंजीन में डालो तो बेंजीन के मॉलिक्यूल रबर के अंदर मूवमेंट करेंगे। इट मींस कि बेंजीन में एंड रबर में एफिनिटी है। तो हमारे पास एक और टर्म आया एफिनिटी। इम्बाइब एंड इम्बाइबेंट के बीच एफिनिटी होनी चाहिए, वरना मूवमेंट नहीं होगी। रबर को पानी में डाल दोगे कुछ नहीं होगा, लकड़ी को डालोगे तो होगा। तो रबर को आप डालो बेंजीन के अंदर। नेक्स्ट लिखिए, there should be, there should be affinity between imbibe and imbibant. For example wood and water, for example rubber and benzene, rubber and benzene, wood and water. तो ये हुआ हमारे पास में इसका कॉन्सेप्ट। क्लियर? चलो अब हम और बात करते हैं। ये जो imbibition है, इस imbibition में वॉल्यूम बढ़ता है, मैंने बताया, आप वो भी लिखो। Imbibition increases the volume of imbibant. Imbibition increases the volume of imbibant. एक और चीज लिखो, imbibition produces heat. Imbibition produces heat. अगली बार एक छोटा सा चीज पे ध्यान रखना, जब हम आटा गूंथते हैं, आटा लगाते हैं, तो लगाते टाइम आटा गर्म फील होता है। That process is also imbibition process. आप एक चौक जो ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं, दैट चौक, उसको ऐसे पकड़िए और पकड़ के अपना हाथ पानी में डिप करिए, आपकी उंगलियों को गरम गरम फील होगा, क्योंकि चौक के अंदर जब वाटर के मॉलिक्यूल्स अंदर जाते हैं हीट प्रोड्यूस होगी। That process is also known as imbibition. Starting के अंदर, बाद में तो वो इम्बाइ, अ, एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, बट स्टार्टिंग में। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल्स लिखाता हूं imbibition के। Imbibition का पहला एग्जाम्पल, बरसात के दिनों में लकड़ी के दरवाजे हैं वो फूल जाते हैं, खिड़कियाँ फूल जाती हैं, खुलती नहीं है, जोर आता है। दैट प्रोसेस इज imbibition. लिखिए, swelling of wooden doors and window in rainy season, in rainy season. Rainy season के अंदर वुडन डोर एंड विंडोज का स्वेल अप होना, इसे imbibition कहते हैं। दूसरा, swelling and rupturing of seed coat during seed germination.
Swelling and rupturing of seed coat during seed germination. Next, initiation of water absorption by root. देखो जब रूट अपने पहली पहली बार, ये जैसे मान लो कोई रूट है नई बनी है और इसने आज से पहले वाटर एब्जॉर्ब नहीं किया, तो जब ये very first time water absorb करेगी तो पहले वाटर के मॉलिक्यूल इसकी सरफेस पे जाएंगे, तब तक तो प्रोसेस कहलाती है imbibition, एडजॉर्प्शन। उसके बाद जब वाटर मॉलिक्यूल अंदर चले जाएंगे तो वो एब्जॉर्प्शन हो जाएगी। तो हमने लिखा है इनिशिएशन। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट मैं आपको बताता हूं कि कौन से सब्सटेंसेस हैं जिनमें imbibition की कैपेसिटी सबसे ज्यादा होती है। आप लिखिए, अगार अगार होता है ना, ये सबसे ज्यादा imbibition शो करता है। अगार अगार के बाद में पैक्टिन, पैक्टिन के बाद में प्रोटीन, प्रोटीन के बाद स्टार्च, और स्टार्च के बाद में कार्बोहाइड्रेट। तो ये इनके imbibition कैपेसिटी का एक सीक्वेंस है, याद कर लीजिएगा। कहीं rpsc, uphesc, MH set, rajasthan set, ऐसी एग्जाम्स के अंदर जो है वो आपके काम आ सकती है ये बात। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं imbibition प्रेशर। एक बहुत सिंपल सा फिनोमिनन है imbibition प्रेशर, इसी को बोलते हैं मैट्रिक्स पोटेंशियल। इसको लिखते हैं साई एम से। अब इसका पहले मैं आपको मीनिंग समझा देता हूं, फिर अपन बात करेंगे। जैसे मैंने आपसे ये कहा कि भाई, अ, जब imbibition होती है तो वॉल्यूम बढ़ जाती है। लेट सपोज कि ये लकड़ी का दरवाजा है, वुडन डोर है, ठीक है, और ये वुडन डोर के पास में ये दीवार है। चलो ये ऐसे बैठेगा नहीं, नहीं बैठेगा, ये दीवार है, ठीक है, और इस साइड में भी मान लो दीवार है।
जब imbibition होता है तो imbibition के दौरान स्वेलिंग आती है, और स्वेलिंग आती है तो ये थोड़ा ऐसे फूल जाएगा, अपने साइज से थोड़ा सा ऐसे फूल जाता है, स्वेलिंग आती है। अब ये जब फूलेगा बाहर की साइड में तो बाहर दीवार के ऊपर एक प्रेशर फील होगा। आप अपने घर के दरवाजे देखो एक बार, दरवाजा जहाँ लगा हुआ है वहाँ पर ज्यादा स्पेस थोड़ी है दीवार और दरवाजे में, थोड़ा सा स्पेस रखा जाता है कि दरवाजा बस आराम से खुल जाए, बंद हो जाए। तो जैसे मान लीजिए कि हमने बना दिया कि भाई ये एक डोर है इस तरीके से, और ये यहाँ पे इसका हैंडल लगा हुआ है, इसको पकड़ के खोलते हैं, तो दीवार एकदम इस दरवाजे के एग्जैक्ट पास में है, इधर भी पास में है, इधर भी पास में है और इधर भी पास में है, राइट। ये की होल है। जब कभी भी स्वेलिंग होगी तो ये दरवाजा किसी ना किसी साइड से तो फूलेगा, सामने से फूले, ऊपर कॉर्नर से फूल जाए, कहीं से तो फूलेगा। वो दीवार को धक्का मारेगा और दीवार के साथ फंस जाएगा। इसे कहते हैं imbibition प्रेशर या मैट्रिक्स पोटेंशियल। जब कभी भी कोई भी स्वेलिंग होती है तो जो इम्बाइबेंट होता है वो अपनी सराउंडिंग पे प्रेशर लगाता है। That pressure is known as imbibition pressure. लिखिए आप, when, when an imbibant, when an imbibant adsorbs any imbibe, adsorbs any imbibe at its surface, at its surface, it exerts a pressure on surrounding, it exerts a pressure on surrounding. This pressure is known as imbibition pressure. This pressure is known as imbibition pressure. Next point लिखिए, पहले समझ लो। जैसे मान लो ये कोई सरफेस है, अर्थ सरफेस, अर्थ सरफेस। इस अर्थ की सरफेस के अंदर एक सीड है, वो जर्मिनेट हो चुका है और ये जमीन से बाहर निकलने वाला है। ऐसे imbibition प्रेशर की वजह से ये जमीन को तोड़ करके और बाहर निकल जाएगा।
ये imbibition प्रेशर की वजह से हो सकता है। लिखिए, imbibition pressure causes, imbibition pressure causes the seedling to emerge out from the soil, seedling to emerge out from the soil. ये सीडलिंग को बाहर निकालने में हेल्पफुल करता है, रहता है। एक और चीज बताता हूं, जैसे मान लो कि कोई बड़ी सी एक चट्टान है, ये क्या बन गया, अरे ओके हाँ, ये मान लीजिए एक बड़ी सी चट्टान है, रॉक बड़ी है काफी, इस चट्टान को तोड़ना है तो एक स्मार्ट तरीका ये अपनाया जाता था पहले कि चट्टान में थोड़ा क्रैक बना देते थे, ये क्रैक है, और इस क्रैक के अंदर लकड़ी का एक ब्लॉक फंसा देते थे, ये वुडन ब्लॉक है, और टाइटली फंसा देते थे, ये वुडन ब्लॉक इस चट्टान के अंदर फंसा दिया, that is a wooden block. ठीक है, अब क्या करना होता था कि इस वुडन ब्लॉक में पानी डालना था, वाटर। जब इस वुडन ब्लॉक के ऊपर पानी डालेंगे तो इस वुडन ब्लॉक की जो सरफेस है वो धक्का मारेगी, जगह है नहीं, तो समय के साथ इस चट्टान में ये क्रैक आ जाता था और ये चट्टान स्प्लिट हो जाती थी दो पार्ट्स के अंदर। That is the power of imbibition pressure, चट्टान को तोड़ सकती है। समझ में आया? अब हम बात करते हैं imbibition किन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। उससे पहले एक और लाइन लिख लीजिए। देखो, सीड के अंदर जो फिजियोलॉजी होती है वो imbibition बढ़ा देता है, क्योंकि जब सीड कोट के ऊपर वाटर एडजॉर्ब होगा ना स्टार्टिंग में, तब वो सीड एक्टिव होना चालू हो जाएगा। लिखिए आप एक line, imbibition increases the physiological activity, imbibition increases the physiological activity of seed, physiological activity of seed बढ़ा देता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं imbibition किस चीज पे डिपेंड करता है। मान लीजिए कि आपके पास में ये एक बीकर है ऐसा, इसमें आपने पानी भर दिया, इसमें आपने लकड़ी का टुकड़ा डाल दिया, imbibition होगा ना, सूखा लकड़ी का टुकड़ा, गीला नहीं, जिसमें पहले से ग्रेडियंट हो, लकड़ी का टुकड़ा डाला, imbibition होगा। लेकिन यदि आप इस वाटर को बॉईल करना चालू कर दो, नीचे से हीट दो आप इसको, गर्म पानी होने लग जाए, तो imbibition बढ़ेगा। It means कि जो imbibition होता है it is directly proportional to temperature. भाई जितना आप टेम्परेचर दोगे उतना imbibition बढ़ेगा। क्लियर? एक और चीज समझते हैं। मान लीजिए कि ये एक बीकर है और इस बीकर के अंदर 1000 H2O के मॉलिक्यूल्स हैं। आपने इसमें एक वुडन ब्लॉक डाला। अब, अब यहां पर 1000 H2O molecules हैं, वो मूवमेंट करने के लिए फ्री हैं, क्योंकि यहां सॉल्यूट नहीं लिया अपन ने, प्योर वाटर है। प्योर वाटर में सारे वाटर के मॉलिक्यूल फ्री हैं मूव करने के लिए। हमने क्या किया, हमने यहां पर लेट सपोज कि 50 NaCl डाल दिए। अब एक बार हिसाब लगाओ कि एक NaCl 10 वाटर के मॉलिक्यूल को कम कर देता है, तो 50 NaCl कितने वाटर के मॉलिक्यूल को कम कर देंगे, 500। पहले जब इसके अंदर केवल वाटर के मॉलिक्यूल थे तब 1000 वाटर मॉलिक्यूल फ्री थे। अभी अगर 50 NaCl डाला आपने तो 500 वाटर मॉलिक्यूल्स फ्री हैं और 500 इनके साथ में इंगेज हो गए हैं। अब आपने लकड़ी का टुकड़ा डाला तो आप सोचो कि कहां ज्यादा वाटर की मूवमेंट होगी, पहले वाले सिस्टम में। इसका मतलब कि जैसे जैसे imbibition, जैसे जैसे सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती है, वैसे वैसे imbibition कम होने लगता है। दैट्स द पॉइंट। तो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और सॉल्यूट के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये तो बात हो गई हमारे पास में किसके बारे में, imbibition के बारे में। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे WATER RELATION में imbibition, बाकी हम और बातें करेंगे, ऑस्मोसिस क्या होती है, एंडोस्मोसिस क्या होती है। एक छोटी सी चीज है कि कुछ मेरे को, अ, अ, बताया था कुछ लोगों ने मुझे कि भाई नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं। देखिए नोटिफिकेशन में यूट्यूब ने कुछ चेंजेस किए हैं, मैं आपको बता देता हूं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो सब्सक्राइब वाले बटन पे क्लिक करो और नीचे आएगा नोटिफिकेशन फॉर ऑल पोस्ट। आपने सेलेक्टिव कर रखा होगा या आपसे हो गया होगा, नोटिफिकेशन टर्न ऑन करो ऑल के लिए, तो जो भी मैं पोस्ट करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। चलो thank you so much, next lecture में मिलते हैं।